हेलो ऑल, मुझे आज आप लोगों के साथ बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है। आप जैसे कि जानते हो, आपका Term 1 का रिजल्ट तो आ चुका है। अब आप ध्यान से सुनो, देखो आपका जो फाइनल रिजल्ट होगा Class 12th का, वो Term 1 और Term 2 को मिला के होगा, ये आप तो जानते हो। लेकिन इसमें कैच ये है कि सीबीएसई Term 1 का कंप्लीट वेटेज लेता है या नहीं, ये टोटली डिपेंड करेगा आपका Term 2 कैसा गया है। सो बेसिकली सीबीएसई ने ये कहा है कि दोनों टर्म्स में जो भी बेहतर होगा उसका वेटेज ज़्यादा होगा और Term 1 का उस हिसाब से फिर वो डिसाइड करेंगे। तो जो बच्चे ये स-, अ, सोच के बैठे हैं, जिनका एग्ज़ाम जो अच्छा नहीं हुआ था Term 1 वाला, वो ये सोच के बैठे हो कि Term 1 तो ऑलरेडी ख़राब है और वो थोड़े डीमोटिवेटेड फील कर रहे हों और वो आगे के लिए इतनी मेहनत नहीं कर रहे हो, तो नो, डोंट डू दैट। आप पूरी जान लगा दो बच्चों, क्योंकि मैंने कहा ना वेटेज डिसाइड होगा after seeing the performance of both the terms, okay. और जो बच्चों ने Term 1 बहुत अच्छा किया है उनको अपना परफॉर्मेंस कंसिस्टेंट रखना होगा, ठीक है। सो बेसिकली आपको Term 1 का देखो ना कोई मार्कशीट प्रोवाइड की जा रही है, ना कोई रिटर्न डॉक्यूमेंट दिया जाएगा। वो इसीलिए है क्योंकि वो Term 1 का कितना वेटेज लेंगे वो टोटली डिपेंड करेगा ना कि Term 2 का परफॉर्मेंस कैसा जा रहा है, ठीक है। So this was one information. And, uh, दूसरा इन्फॉर्मेशन ये है कि, uh, पैंडमिक में सीबीएसई ने सेंटर चेंज अलाउ करा हुआ था, यानी कि अगर आपका सेंटर कोई स्टेट में इनिशियली था लेकिन आप अपने नेटिव प्लेस पे चले गए थे, तो सीबीएसई ने उसी नेटिव प्लेस से भी एग्जाम देना पहले अलाउ कर दिया था, लेकिन सीबीएसई अब ये नहीं अलाउ कर रहा है। तो अगर आपका सेंटर आपके नेटिव प्लेस में ना होके कहीं भी और है, तो आई रिक्वेस्ट कि आप लोग अपने अपने ओरिजिनल सेंटर्स पे प्लीज़ वापस आ जाएं, क्योंकि इस बार सेंटर चेंज अलाउ नहीं कर रहा सीबीएसई। इन अ नटशेल मैं बस आपको ये कहना चाह रही हूँ कि आपको अपने Term 2 के लिए बच्चों पूरी जान लगानी है, बिकॉज जैसे मैंने कहा रिजल्ट tabulation, अ, डिपेंड करेगा बेहतर परफॉर्मेंस कौन से टर्म में था और सेंटर चेंज अलाउड है नहीं, तो आप इन चीज़ों को ध्यान में रखिए और Term 2 के लिए जी जान से मेहनत करिए। On this note, team Competishun wishes you all the best, और हम आपके साथ तो हमेशा हैं ही, तो चिंता करने की भी ज़रूरत नहीं है। Thank you.